प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज के हिंदी समाचार बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर के सहयोग से SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में विश्व जनसंपर्क दिवस पालित। SAIL RSP में वॉल्वों के रखरखाव पर कार्यक्रम आयोजित। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं गुरु कोल्हा चरण साहू, रबवन छाया। अब समाचार विस्तार से। 16 जुलाई को SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा Public Relation Council of India Rourkela chapter के सहयोग से विश्व जनसंपर्क दिवस मनाया गया। RSP के कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री पी के साहू समारोह में मुख्य अतिथि थे। प्रोफेसर और निदेशक School of Media and Communication Adamas University Kolkata के डॉक्टर प्रोफेसर मृत्युंजय चटर्जी कार्यक्रम के मुख्य वक्ता थे। महाप्रबंधक प्रभारी कार्मिक कार्य श्री धीरेन्द्र मिश्रा और उप महाप्रबंधक जनसंपर्क और संचार मुख्य एवं अध्यक्ष पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर सुश्री अर्चना शतपथी भी मंच पर उपस्थित थीं। इस अवसर पर बड़ी संख्या में RSP के पीआर प्रोफेशनल्स, पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर के सदस्य और रिम्स राउरकेला के छात्र मौजूद थे। इस अवसर पर बोलते हुए श्री साहू ने कहा कि जब सत्य, विश्वास और पारदर्शिता की आधारशिला आत्मसात हो जाती है और क्रिया में बदल जाती है तो यह एक आदत बन जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप ब्रांड निर्माण होता है। उन्होंने बताया कि कैसे इनमें से प्रत्येक शब्दावली जब व्यक्तिगत, पारिवारिक और संगठनात्मक संदर्भ में लागू होती है तो इससे संबंध मजबूत होते हैं। अपने भाषण में मुख्य वक्ता ने मुख्य धारा के मीडिया में अपने 22 वर्षों के अनुभव और शिक्षा जगत में 15 वर्षों के दिलचस्प किस्सों में से एक पारदर्शी दुनिया में प्रतिष्ठा प्रबंधन की सूक्ष्म बारीकियों पर विचार विमर्श किया। उन्होंने संकट की स्थिति में प्रतिष्ठा जोखिमों के प्रबंधन के तरीकों और साधनों पर गहराई से विचार किया और इन करने की रणनीतियाँ दूरस्थ रणनीतियाँ, अंतर्ग्रहण रणनीतियाँ और मानहानि रणनीतियों पर विस्तार से समझाया। केस स्टडी के माध्यम से उन्होंने यह भी समझाने की कोशिश की कि कैसे सत्य, विश्वास और पारदर्शिता की नींव पर एक अच्छी प्रतिष्ठा बनाए रखने से बुरे समय में मदद मिल सकती है। श्री धीरेन्द्र मिश्रा ने पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर की उपलब्धियों पर प्रकाश डाला और बताया कि कैसे विषय वस्तु के तीन घटक एक बेहतर व्यक्ति और एक बेहतर पेशेवर बनने में मदद करेंगे। श्रीमती अर्चना सतपति ने विषय वस्तु का परिचय दिया और उस दिन के महत्व पर बात की, जो विश्व के महान जनसंपर्क पेशेवर श्री आईवी ली की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जा रहा है। श्री बी एन मिश्रा, राज्य कार्यकारी समिति के सदस्य, पीआरसीआई ने प्रतिष्ठा प्रबंधन के बारे में किसी भी संगठन में जनसंपर्क के सिद्धांत अभ्यास के रूप में बात की। इस दिन की विशेषता पर संयुक्त सचिव पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर श्री संगीत पटनायक द्वारा एक संक्षिप्त प्रस्तुति दी गई। खुले सत्र चर्चा में प्रतिभागियों ने उत्साहपूर्वक मुद्दों को उठाते हुए और संदेहों को स्पष्ट करते हुए विचार विमर्श किया। समारोह के दौरान मुख्य अतिथि और मुख्य वक्ता को सम्मानित किया गया। समारोह का शुभारंभ गणमान्य व्यक्तियों द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। इस मौके पर पीआर गान भी बजाया गया। सहायक प्रबंधक पीआर और सचिव पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर श्री सासंका पटनायक ने सभा का स्वागत किया और समारोह का संचालन किया। सदस्य पीआरसीआई राउरकेला चैप्टर सुश्री शाहीन शेख ने धन्यवाद ज्ञापित किया। तेरह से पंद्रह जुलाई तक मानव संसाधन विकास केंद्र में वाल्वों के रखरखाव पर तीन दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में RSP के कुल बारह कर्मचारियों ने भाग लिया। RSP के विशेषज्ञों द्वारा वाल्वों के वर्गीकरण, भाप और अन्य माध्यमों के लिए बुनियादी वाल्व रखरखाव प्रथाओं सहित व्यावहारिक सुझाव, निराकरण प्रक्रियाओं और वाल्वों के निराकरण और संयोजन पर व्यावहारिक सत्र, सुरक्षा वाल्वों की ऑनलाइन ऑफलाइन सेटिंग, सुरक्षा वाल्व परीक्षण और सांविधिक आवश्यकताएं, वाल्वों की खराबी का मूल कारण एवं विश्लेषण, वाल्व के वायवीय और विद्युत एक्चुएटर्स का उपयोग और उनके रखरखाव पर विशेष जानकारी दी गई। कार्यक्रम के दौरान टीपीएम की अवधारणा और वाल्व रखरखाव में इसकी प्रयोज्यता पर भी विचार किया गया। वाल्वों के घटकों के बारे में प्रतिभागियों को परिचित कराने के लिए वाल्वों पर एक प्रदर्शन सत्र की व्यवस्था की गई।
सहायक महाप्रबंधक सीपीटीआई श्री पी के राउत ने प्रशिक्षण कार्यक्रम का समन्वयन किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ओडिशा के कुछ प्रतिष्ठित व्यक्तित्वों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं गुरु कोल्हा चरण साहू रबवन छाया। उनका जन्म 11 जनवरी 1936 को ओडिशा के अंगुल जिले में हुआ था। विख्यात गुरु कथिनंद दास के एक शिष्य गुरु कोल्हाचरण ने पूरे देश में रावण छाया की समृद्ध परंपरा को आगे बढ़ाया। समय के साथ वे गुरु कथिनंद दास के दुखद निधन के बाद कला के गुरु बन गए। दुर्लभ पारंपरिक कला में उनके योगदान के लिए उन्हें उन्नीस में ओडिशा संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और उन्नीस में केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 1978 और उन्नीस सौ पंचानवे में संगीत नाटक अकादमी द्वारा आयोजित राष्ट्रीय कठपुतली रंगमंच समारोहों में और 1988, 1991, उन्नीस और उन्नीस में आयोजित कठपुतली रंगमंच कार्यशालाओं में उनकी सक्रिय भागीदारी थी। उन्होंने रावण छायार उत्पत्ति स्थिति और विकास नामक एक पुस्तक लिखी थी, जिसका बाद में अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था। उन्हें 2000 में संस्कृति मंत्रालय से सीनियर फेलोशिप से भी सम्मानित किया गया था। इसी के साथ आज का हिंदी समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।